तो फाइनली हम रामेश्वर पहुंच गए हैं और ये हमारा कार और ये है मंदिर। अभी हम जा रहे हैं समुद्र तट पे, वहाँ पे स्नान करेंगे और उसके बाद आगे का प्रोसेस चालू रहेगा। तो यहाँ पे हम जा रहे हैं समुद्र तट पे स्नान करने के लिए। स्नान करेंगे, उसके बाद मंदिर में जाएंगे। अभी पूरा प्रोसेस तो मालूम नहीं है, पर पूरा प्रोसेस जान के फिर आपको वीडियो में बताता हूँ। अभी जस्ट हमने एक बंदे से बात किया तो उसने रफली बताया कि पहले समुद्र में स्नान करिएगा, फिर वहाँ पे कुंड में स्नान करना है, उसके बाद मंदिर में जाना है। पर अभी क्या पूरा प्रोसेस है, क्या कपड़े लेके जाना है, सब मैं ये वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ सब और बताने वाला हूँ। रामेश्वर में आके सबसे पहले आपको आना है समुद्र तट पे, जो कि यहाँ पे है, और यहाँ पे स्नान करना है। यही गीले कपड़े पहन के जाना है मंदिर में, और उसके बाद वहाँ पे 22 कुंड में स्नान करना है। उसके बाद आप अपने घर से लाए हुए कपड़े या फिर कोई भी कपड़े हैं जो चेंज कर सकते हैं, और उसके बाद आप मंदिर में दर्शन के लिए जा सकते हैं। तो जस्ट अभी हमने समुद्र पे स्नान किया और अभी हम जा रहे हैं मंदिर में दर्शन के लिए। मंदिर में जाके 22 कुंड है, वहाँ पे स्नान करना है और उसके बाद आगे दर्शन के लिए जाएंगे। तो अभी 22 कुंड स्नान करने के बाद हम जा रहे हैं मंदिर में दर्शन करने। लंबी लाइन में जाएंगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा और हमारे पास टाइम की थोड़ी कमी है, तो हम अभी स्पेशल टिकट लेने जा रहे हैं और उसके बाद दर्शन करते हैं।
महादेव।
तो यहाँ पे रामेश्वर में हमने अच्छे से दर्शन कर लिए और हम अभी जा रहे हैं इंडिया का लास्ट कोना यानी कि Dhanushkodi. वहाँ पे जाएंगे, थोड़े फ़ोटो वोटो खींचेंगे और उसके बाद यहाँ से निकलेंगे मल्लिकार्जुन jyotirling की तरफ।
तो रामेश्वर से Dhanushkodi जाते वक्त हमको रास्ते में एक कार मिली जो कि रेत में फंसी हुई थी, तो हम सब ने मिलकर उनकी हेल्प करी और उसके साथ गाड़ी बाहर निकालने के बाद उन्होंने हमसे कुछ वार्तालाप किया और वार्तालाप करते करते उन्होंने हमारी जर्नी के बारे में पूछा, कहाँ से स्टार्ट किया है, कैसे कैसे जर्नी कर रहे हो, तो सभी इन्फॉर्मेशन हमने शेयर करी।
रामेश्वरम से 18 किलोमीटर दूर हम आए हुए Dhanushkodi और ये लास्ट पॉइंट है श्रीलंका और इंडिया के बीच में। और यहाँ से आगे श्रीलंका बॉर्डर शुरू होता है। और ये हमारी गाड़ी जो हम लेके आए हैं गुजरात से, 12 jyotirling 12 दिन और 12,000 किलोमीटर की सफ़र में। और यहाँ पे नज़ारा काफ़ी अच्छा है और हवा का रुख भी ज़्यादा है।
यहाँ पे गाड़ी की सफाई हो रही है, बहुत गंदी हो गई है अंदर से। तुषार भाई देखो गाड़ी की सफाई कर रहे हैं। रुपेश भाई कपड़ा यहाँ कपड़े से साफ कर रहे हैं। और हमारे यूट्यूबर अभी कपड़े चेंज कर रहे हैं समुद्र के किनारे। देखो कैसा मस्त नज़ारा है। ये दीपू भाई भी अपने कपड़े सुखा रहे हैं जो कल से बिके हो गए हैं वो। और हमारे साहब कुछ कुछ सफाई कर रहे हैं। <laughs>
तो हम अभी दोपहर को करीबन 12 बजे Dhanushkodi रामेश्वर से रिटर्न हुए थे और अभी बजे करीबन 5, 4 घंटे की नींद ले ली है। हमारे दो भाइयों ने आगे काफ़ी अच्छा ड्राइविंग किया है, हम पीछे सो गए थे, पता ही नहीं चला। अभी जस्ट एक पेट्रोल पंप पे रुके हुए थे और रुकने के बाद हम पानी भरने गए और क्या सीन हुआ मैं आपको बताता हूँ। तो हमारे गुजरात में सीन ये है कि लोग पानी के लिए परब भी बंधवाते हैं और यहाँ पे हम पानी भरने गए तो बोला कि छोटा मशीन है, ज़्यादा पानी मत भरिए। यार है भाई क्या करेगा। और एक यहाँ की अच्छी बात है, यहाँ पे कहीं पे भी जाओ साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा है, बहुत ही साफ़ सफाई के मामले में अव्वल नंबर है। हम आ रहे थे रास्ते में और एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुआ है जो कि हमारे जीतू भाई ने फेस किया है।
काका को
हम तो सोए हुए थे, एप्पल लिए उन्होंने, तो क्या कंडीशन थी क्या था वो हमारे जीतू भाई बताएंगे।
एक काका थे, उनके पास हम एप्पल लेने गए। काका को नहीं आता हिंदी, नहीं आता अंग्रेजी, और मेरे को नहीं आता था यहाँ का लैंग्वेज।
लैंग्वेज डिफरेंट,
मैंने काका को बोला, काका how much rupees in apple? तो काका ने क्या बताया कि उनको पता नहीं था, तो डब्बे में गए, 100-100 का दो निकाला और एक 50 का लेके आए और बोले, और वो वजन कांटा का उसको क्या बोलते हैं, 1 kg का लेके आए और बोले हमको दिखा के कि 1 kg और
वजन काट बाट वेट स्केल
नोट दिखा दिया
नोट दिखा दिया कि इसका पैसा इतना होगा। फिर हमको लेना था उसका आधा, तो मैंने काका को बोला 1.5 आधा करो इसका,
मतलब 250।
तो भी नहीं खबर पड़ी।
तो भी पता नहीं चला। तो हमारे रजनी भाई ने क्या किया, वो वजन उठाया और कांटे में रखा 500 ग्राम और बोले कि बस इतना दे दो। तो फिर काका को बताने का था कि इसका पैसा कितना हुआ, तो काका ने फिर से डब्बे में से एक 100 का नोट निकाला और एक 20 का नोट निकाला।
પછી હું થયું, મફળી લેવાની થઈ રૂપેશ, મફળી લે.
મફરી.
मूंगफली लेना हुआ।
અરે નહીં, ગુજરાતી જા થઈ.
हाँ,
તે મેં કીધું મારે પૂછવું કે કાકા મફળી નહીં પ્રાઇસ? રજનીભાઈ હાથમાં લઈને બતાવી ઈસકા, તો કાકાએ ડબ્બો ભર્યો અને 20ની નોટ બતાવી કે એક ડબ્બો 20 રૂપિયા.
एक डब्बा ना 20 रुपये।
પણ કાકો દિલદાર માણસ હતો.
વજન સારો આલ્યો.
સફરજન અમન આ 500 નહીં વધારે છે. કાકાએ પૈસા ભલે બતાયા, અમે આપીએ 160 અત્યારે 160 ગૂગલ પે કર્યા.
હા, 160.
તમે દિલદાર છો.
તે પાછી એમને મફળીનો ડબ્બો ભર્યો. આ ડબ્બો આપણે તો જો આમ લેવલ ભરીએ ને એનાથી એને વધારે ડબ્બો ભર્યો, બે ડબ્બા ભરીને નાખ્યા.
ટેકરા વાળો
હા, ટેકરા વાળો. હા, એના પછી પાછું રહી જતું તો ખૂબ ભરીને નાખી,
તો માણસ યાર દિલદાર હોય, એવું ના હોય કે અધર સ્ટેટ નું માણસ જોઈએ એટલે કે વેતરી લેવાનું હોય.
સફરજન બી બહુ એના મોટું થઈ ગયું તો વજન તો બીજું નાખી દીધું.
બીજું નાખી દીધું.
આ મોટું 3-4 સફરજન આવે ને 500 માં ના આવે આટલા.
1 કિલોમાં જ હશે.
કઈ નહીં, ચલો મિલતે रहेंगे ऐसे ही आगे।